दोस्तों ये है Vivo T1 5G और आज के इस वीडियो में करेंगे इसकी unboxing. ऑफलाइन मार्केट से हमने इसे परचेस किया है, six G B one twenty eight G B variant है और लगभग साढ़े सत्रह हज़ार रुपये मुझे इसका पड़ा है। तो चलिए, वैसे तो मैंने इसकी unboxing पहले ही की है, चूंकि ऑफलाइन मार्केट से अगर आप लेते हो तो उसे खोल कर ही लेना चाहिए और हमने भी ऐसे ही लिया है। तो आपको दिखाने के लिए मैंने इसके फिर से इसे पैक कर दिया है। यहाँ पर पीछे की तरफ आपको तीन स्पेसिफिकेशंस दिए गए हैं। फाइव जी प्रोसेसर सिक्स नाइन फाइव लगा हुआ है स्नैपड्रैगन और वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। सुपर एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, इस रेंज में मिलना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर कंप्रोमाइज किया गया है। तो चलिए अभी देखते हैं और क्या-क्या कंप्रोमाइज किया गया है इस बॉक्स के अंदर। तो ये है बॉक्स और बॉक्स के ऊपर में ही आपको एक और छोटी सी बॉक्स जिसमें आपको हर एक फोन्स में मिल जाते हैं बैक कवर। तो यहाँ पर भी बैक कवर डेफिनेटली होंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो बैक कवर ही है। और इसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह की तो बहुत सारी चीज़ें यहीं पे है। बिल भी ऑफलाइन मार्केट का यहीं पे आपको मिल जाता है और सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई है। साथ ही साथ सिम इजेक्टर पिन भी दिया गया है, मतलब सब कुछ हमने देख के ही लिया है। तो चलिए इन सबको फिर से पैक करते हैं और फिर बाकी के कंटेंट्स को देखते हैं, चार्जर वगैरह को, और उसके बाद फोन को देखेंगे। तो बॉक्स के नीचे यहाँ पर पहले कवर के बाद यहाँ पर आपका फोन रखा हुआ है। तो चलिए पहले फोन को बाहर कर लेते हैं ताकि नीचे के कंटेंट्स को देख पाए। तो ये है आपका फोन, चलिए इसको बाद में देखेंगे, साइड में करते हैं अभी। और नीचे बॉक्स में क्या कुछ हमें दिया गया है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर चार्जर है और साथ ही साथ आपका जो है डाटा केबल भी इसी में दिया गया है, जो कि टाइप सी दिया गया है। हालांकि चलिए चार्जर की रेटिंग देख लेते हैं। यहाँ पर टाइप सी पोर्ट तो है और टाइप सी केबल भी है। तो यहाँ पे रेटिंग रेटिंग नॉर्मल सी है। ये नॉर्मल चार्जर है दोस्तों, fast charging कहीं से नहीं है। ये अठारह वाट की चार्जर होगी जहाँ तक मुझे लग रहा है। तो चार्जिंग की स्पीड आपको यहाँ पर डेफिनेटली लंबी जाएगी, चार्जिंग जो है आपका स्लो होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। सैमसंग के फ़ोन की तरह ही चार्ज होगा ये फ्री फ़ोन। फाइनली फ़ोन की बात करते हैं तो ये रहा आपका फ़ोन, यहाँ पर आप देख सकते हो जो कि पैक के अंदर है और बाहर करते हैं तो कुछ इस टाइप से। और कलर जो है, वैसे मुझे ये कलर उतना पसंद नहीं था, लेकिन शॉप में और कोई कलर अवेलेबल नहीं था तो मजबूरन मुझे लेना पड़ा। तो मैं चूंकि ग्रीन वाले के साथ जाना चाहता था, लेकिन यहाँ पे जो कलर आ गई है, खैर ये भी कलर बढ़िया है। वहीं पे बात करते हैं इस फोन के फिजिकल ओवरव्यू की, तो यहाँ पर पीछे की तरफ 50 मेगापिक्सल के कैमरे लगे हुए हैं जो कि मेन कैमरा है। और वहीं पे बात करते हैं साइड में, तो आपका अगर हम लेफ्ट साइड राइट साइड की बात कर ले तो राइट साइड में आपका जो है फिंगरप्रिंट सेंसर पावर बटन के साथ दिया गया है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट है। और वॉल्यूम रॉकर्स भी यहाँ पर, यानी वॉल्यूम का बटन भी साथ ही में दिया गया है सारे फोन्स की तरह। नीचे की तरफ आपको मिल जाती है पोर्ट्स वगैरह, जो कि three point five M M jack भी दिया गया है, माइक भी दिया गया है, स्पीकर ग्रिल है और टाइप सी पोर्ट दिया गया है। वहीं पे इस साइड में कुछ नहीं है। और ऊपर की तरफ मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर ही आपका जो है सिम ट्रे दिया गया है। तो चलिए इस सिम ट्रे को बाहर कर लेते हैं टूल की मदद से और देखते हैं कि आखिर ये हाइब्रिड स्लॉट्स है, इसमें एसडी कार्ड लगेगी या फिर नहीं लगेगी। तो देखिए सेकेंडरी माइक्रोफोन भी आपका ऊपर में ही है और यहाँ पर अगर मैं बाहर करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसमें जो है
यहाँ पर हाइब्रिड सिम स्लॉट दिया गया है, यानी कि दो सिम कार्ड लगाएंगे तो मेमोरी कार्ड नहीं लगेगी और अगर मेमोरी कार्ड लगा लेंगे तो आपका एक ही सिम चलेगा, दूसरे सिम के लिए जगह नहीं बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, इसको फिर से लगाते हैं। यहाँ पर सिम भी हाथों हाथ इंस्टॉल कर लेते हैं। तो चलिए अब यहाँ पर फ़ोन को हम ऑन करते हैं। क्योंकि फ़ोन को हमने ऑफ कर दिया था, हालांकि सेटअप वगैरह मैंने ऑलरेडी कंप्लीट किया हुआ है, नहीं तो रीसेट करके भी कर सकते थे, लेकिन वो टाइम पास होगी। तो यहाँ पर फ़ोन को ऑफ किया ताकि बूट एनिमेशन, बूट लोगो सब कुछ आप देख पाए। तो यहाँ पर Vivo 5G यहाँ पर लिखा आ रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और फाइनली जो है हमारा डिवाइस यहाँ पर ऑन हो रहा है। तो वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर लेते हैं और यहाँ पर फोन को ऑन कर लेते हैं जल्दी से। तो यहाँ पर हमने वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर दिया और फाइनली डिवाइस ऑन हो चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हो। चलिए अनलॉक कर लेते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो। तो सबसे पहले तो मुझे इसका वॉलपेपर काफी खूबसूरत लगा है, यहाँ पर आप देख सकते हो वॉलपेपर वाकई लाजवाब है। और यहाँ पर चलिए अभी सेटिंग में एक्सप्लोर करेंगे, सेटिंग्स में जाके आपको दिखाते हैं सेटिंग्स के अंदर कि Vivo का ये फ़ोन है और एंड्रॉयड के किस वर्जन पे रन कर रहा है। तो हम आ चुके हैं यहाँ पर फ़ोन के सेटिंग्स में। चलिए यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी स्मूथ फील हो रहा है। जी हाँ, वन ट्वेंटी हर्ट्ज है तो जाहिर सी बात है कि स्मूथ फील होंगे ही। तो यहाँ पर आप देख सकते हो वैसे तो सब कुछ आपको बैटरी, रैम, स्टोरेज और सिस्टम अपडेट सब कुछ यहाँ पर ही दिख जाता है सेटिंग्स के अंदर ही। फिर भी अबाउट डिवाइस में चलते हैं और यहाँ पर ये वाला, यहाँ पर आप देख सकते हो कि फन टच ओएस पे ये रन कर रहा है, यानी कि Android 12 out of the box ये डिवाइस आती है। और यहाँ पर जो है रैम एक्सपेंशन की भी फीचर आपको इसमें मिल ही जाती है। तो ओवरऑल जो है यहाँ पर फीचर्स तो आपको मैक्सिमम मिल जाते हैं। हालांकि अगली वीडियो में फीचर्स को भी एक्सप्लोर करेंगे। तो यहाँ पर आपने देखा कि एंड्रॉयड 12 पे Vivo T1 5G run कर रहा है। तो चलिए अभी हम यहाँ पर ना इसके कैमरे को भी थोड़ा सा एक्सप्लोर कर लेते हैं। पहले तो हम डायलर चेक करेंगे कि इसमें डायलर कौन सा है। तो चलिए पहले तो डायलर चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर डायलर जो है गूगल डायलर, हाँ गूगल डायलर है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और गूगल डायलर में कॉल रिकॉर्डिंग अनाउंसमेंट होगा ही, ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग होगी, वो आपको फाइल में मिलेगी नहीं। तो इसको भी आप काफ़ी आसानी से हटा सकते हो। आने वाले अगले वीडियो में एक दो दिन में मैं आपको दे दूंगा कि कैसे आप डिफॉल्ट डायलर हटा सकते हो और यहाँ पर ऑफिशियल डायलर Vivo का ला सकते हो। चलिए अब यहाँ पर कैमरा को एक्सप्लोर करते हैं। तो कैमरा की ऐप को यहाँ पर ओपन किया तो इंटरफेस आपको सिर्फ रियलमी, ओप्पो और इसी की तरह आपको देखने को मिल जाता है नॉर्मल सा। और यहाँ पर चलिए क्लैरिटी एक बार चेक कर लेते हैं पिक्चर क्लिक करके। तो यहाँ पर पिक्चर हमने क्लिक किया, आप पिक्चर क्वालिटी देखिए, प्रोडक्ट्स कौन सी है यहाँ पे टेबल के पास, ये मत देखिए आप, क्लैरिटी पर ध्यान दीजिए। तो ओवरऑल यहाँ पर पिक्चर की क्लैरिटी मुझे अच्छी लगी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक रेलवे स्टेशन का पिक यहाँ पे हमने आज कैप्चर किया, तो ये भी यहाँ पर आप देख सकते हो। ओवरऑल ठीक ठाक है, यहाँ पे कोई इशू तो नहीं है कैमरा में। तो चलिए अब यहाँ पर तो कुछ मोड्स वगैरह चेक कर लेते हैं कि कौन कौन सा मोड यहाँ पर दिया गया है। नाइट मोड, पोर्ट्रेट मोड भी दिया गया है, फोटो मोड, वीडियो मोड और इसके अलावा और भी क्या कुछ दिया गया है। मोड के अंदर एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पर चलिए सबसे पहले सेल्फी देखेंगे। मोड के अंदर भी कुछ फीचर्स यहाँ पर 50 एमपी मोड यहाँ पर ही दिया गया है। तो चलिए पहले सेल्फी को यहाँ पर देख लेते हैं कि कैसा सेल्फी यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो।
यहाँ पर आपको बता दूं कि 16 मेगापिक्सल का सेल्फी यहाँ पर दिया गया है, जो कि काफी बेहतरीन पिक्चर क्लिक कर रहा है। यहाँ पर फोटो की बात कर ले, पोर्ट्रेट मोड में भी अच्छी फोटो आ रही है और डायरेक्ट फोटो मोड में जाएंगे तो भी यहाँ पर क्लैरिटी में कोई इशू नहीं है। वीडियो मोड यहाँ पे हमने क्लिक किया, थोड़ा सा वीडियो भी रिकॉर्ड करते हैं, कोई इशू नहीं है। और यहाँ पे अगर मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर 50 एमपी मोड दिया गया है। तो चलिए 50 एमपी में एक फ़ोटो निकालते हैं और देख लेते हैं कि क्लैरिटी इसकी डेफिनेटली ज़्यादा होनी चाहिए, जो कि आप नॉर्मल यहाँ पर क्लिक करते हो। तो चलिए यहाँ पर टर्न किया पीछे की तरफ और यहाँ पर साइड में आपको मोड के अंदर 50 एमपी मोड दिया गया है। बाकी रियलमी वगैरह में आपको ऐसे ही मिल जाती है। तो यहाँ पर चलिए 50 एमपी में एक फ़ोटो निकालते हैं। तो यहाँ पे हमने फ़ोटो क्लिक किया और चलिए इसकी क्लैरिटी देखते हैं। तो इसको आप ज़्यादा जूम कर पाएंगे और यहाँ पर क्लैरिटी डेफिनेटली काफ़ी खूबसूरत यहाँ पे पिक्चर यहाँ पे लिया गया है, देख सकते हो आप। 50 एमपी में कोई डाउट नहीं है कि पिक्चर यहाँ पे फ़ोन की मैं बात कर दूँ ओवरऑल ना, तो इस फ़ोन में काफ़ी अच्छे कैमरे हैं जिस प्राइस पॉइंट पे ये आती है। बस चार्जर पर भी यहाँ पर चार्जर में थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ किया गया है, 18 वाट के चार्जर दी गई है, जबकि ये फ़ोन अगर 35 वाट तक सपोर्ट कर लेता चार्जर तो काफ़ी अच्छी बात थी।
तो ये थी Vivo T1 5G की unboxing, कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और फोन भी कैसा लगा आपको ये भी बताएंगे कमेंट सेक्शन में। और भी फीचर को हम यहाँ पर एक्सप्लोर करते हैं, लेकिन वीडियो ऑलरेडी लंबा हो चुका है, तो और भी फीचर्स अगर आप कुछ जानना चाहते हो इससे रिलेटेड तो बताइएगा कमेंट सेक्शन में। ये थे Vivo T1 5G की unboxing. बहुत सारे फीचर्स के बारे में आपको आने वाले दिनों में इसी फोन से बताएंगे। इससे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को हिट करना मत भूलिएगा। और हाँ, चलते चलते एक और बात कि ये 5G phone है और डुअल सिम 5G support करता है, तो इसीलिए आप इस डाउट में मत रहिए कि दोनों सिम में 5G चलेगी या फिर नहीं चलेगी। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाजत, thank you.